Hello, good evening students, this is Akash Almule. Once again आपका मेरे YouTube channel LearNext Nursing में स्वागत है। चलिए आज हम देखेंगे vacancy Nuclear Power Corporation of India Limited, Bharat सरकार का उद्यम, that is the Government of India Enterprises. Okay, ये कहाँ की वैकेंसी है? NPCIL Tarapur Maharashtra की, महाराष्ट्र से, जो कि आता है पालघर में, बोईसर पालघर में आता है। ये महाराष्ट्र के मुंबई में आता है। चलिए यहाँ पे कौन-कौन सी वैकेंसी निकली है, कितनी वैकेंसी निकली है, क्वालिफिकेशन क्या-क्या होने वाला है, फॉर्म कैसे भरना है, पढ़ाई क्या करना है, पूरी जानकारी मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए आप ये वीडियो के अंत तक बने रहिए। ओके, तो पहले तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को दबा दीजिए, ताकि इससे रिलेटेड जो भी मैं नए नए वीडियो लेके आऊँगा वो आप तुरंत देख पाओगे। ठीक है, अगर ये वीडियो आपको सही लगता है, पसंद आता है, तो अपने दोस्तों के साथ मैक्सिमम शेयर करिए और आ, लाइक का बटन भी दबा दीजिए। उसी से हमको प्रेरणा मिलती है, हमको इच्छा होती है कि नए नए वीडियो आपके लिए ला सके हम। तो चलिए हम देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, यही जो npcil का मेन पेज है। यहाँ पे अभी तक एडवर्टाइजमेंट नहीं आई है, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट एक या दो दिनों के बाद आ जाएगी। ठीक है, हम सिर्फ पेपर में जो एडवर्टाइजमेंट आई है वो देख लेते हैं, उसके बेसिस पे आपको पता लग जाएगा कि आपको किस तरीके से तैयारी रखना है फॉर्म भरने के लिए। ठीक है, तो चलिए, तो देख सकते हो यहाँ पे Nuclear Power Corporation of India Limited. Okay, Nuclear Power Corporation of India, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो Nuclear Power Corporation of India. ठीक है, Government of India Enterprises Tarapur Maharashtra site की तरफ से है। कहाँ पे है? बोईसर, ओके, वेस्टर्न लाइन पे। Okay, then district Palghar Maharashtra. ठीक है, कहाँ से advertisement number T M H H R M dot one two zero two three. Okay, that mean जनवरी दो हज़ार तेईस की advertisement. Okay, opening date for submission of online application क्या है? Eight February two thousand twenty three morning ten o'clock ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना चालू हो जाएगा फरवरी के आठ तारीख से। क्लोज कब हो जाएगा? अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस शाम के चार बजे। ओके, ये फॉर्म सिर्फ ऑनलाइन भरना है, ऑफलाइन नहीं भरना है। ठीक है, अब npcil क्या है देख लेते हैं हम। NPCIL is a premier public sector enterprise under the Department of Atomic Energy, Government of India. Okay, तो आप ये पकड़ सकते हो ये ऑटोनॉमस बॉडी है, but still it's the it's under the Ministry of Atomic Energy, Government of India. Okay, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन पूरे यहाँ पे लागू होते हैं।
उसी तरीके से आपको सैलरी भी मिलेगी according to the central government rules and regulation. And ये डिपार्टमेंट के भी कुछ अलग रूल्स एंड रेगुलेशन है, वो भी इसमें ऐड हो जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखेंगे को तो आपका सिलेक्शन कहाँ पे होने वाला है, तारापुर। ओके, टैप्स जो हॉस्पिटल है तारापुर महाराष्ट्र साइड में होने वाला है। वहाँ पे 50 बेडेड हॉस्पिटल है तारापुर में। एट प्रेजेंटली वहाँ पे मेरे दो चार फ्रेंड्स काम करते हैं एज अ नर्स, बी हो गए हैं, ए होते तो अभी बी हो गए वो, ठीक है, उनका प्रमोशन भी हो गया है। तो काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज, बाकी के बेनिफिट्स, हेल्थ बेनिफिट्स, आपके फैमिली के लिए बेनिफिट्स, आपको क्वार्टर्स, ये बहुत सारी फैसिलिटीज़ है। तो आप देख लीजिए कि आपको किस कितनी कितनी वैकेंसी निकली है, आप पढ़ाई पे लग जाइए, ठीक है। तो ये साइट कौन सी है, Tarapur, Tarapur site, Maharashtra site. Okay, यहाँ पे जॉब रहने वाला है आपका, ठीक है। अब नेम ऑफ पोस्ट देख लेते हैं अपन। सबसे पहले serial number one, nurse A, male and female. यहाँ पे ऐसा कोई डिवाइडेशन 80 20, 20 80 जो भी है, 90 10, ऐसा कुछ नहीं बोला है। वहाँ पे जितने मेल आ सकते उतने फीमेल आ सकते वो दे सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मेल है तो इतना ही प्रतिशत रिजर्वेशन है और मेल फीमेल के लिए इतना, ऐसा कुछ नहीं है। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं नर्स ए की पोस्ट के लिए। ओके ओके, एससी की कितनी जगह है, पाँच, एसटी की दो है, ओबीसी की छः है, ईडब्ल्यूएस की दो है और ओपन की अनरिजर्व कैटेगरी की दस है। ऐसे टोटल मिला के पच्चीस पोस्ट है, ठीक है। और एक है पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूडी के लिए, ठीक है। तो टोटल ऐसी कितनी वैकेंसी है, ट्वेंटी सिक्स वैकेंसीज है यहाँ पे, ठीक है। देन पैथोलॉजी लैब टेक्नीशियन, दो साइंटिफिक असिस्टेंट के नाम से भी जाना जाता है, जो पैथोलॉजी लैब टेक्नीशियन जिनका डीएमएलटी या बीएससी डीएमएलटी हुआ है वो लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उनकी टोटल दो पोस्ट है, पीडब्ल्यूडी को पकड़ के तीन पोस्ट हो जाती है। देन फार्मासिस्ट जिनका डी फार्म, जिनका बी फार्म वगैरह हुआ है वो लोग भी यहाँ पे कर सकते हो, वहाँ पे उनकी चार पोस्ट है total. Then stipendiary trainee dental technician, जिनका डेंटल टेक्नीशियंस हुआ है, डेंटल टेक्नीशियन का कोर्स होता है दो साल का, अगर वो हुआ है बारहवीं के बाद दसवीं के बाद ये डेंटल टेक्नीशियन का कोर्स होता है, अगर हुआ है तो एक पोस्ट है, आप अप्लाई कर सकते हो। देन उसके बाद प्लान ऑपरेटर मेंटेनर की पोस्ट है यहाँ पे। ऐसा टोटल जो जिनका I T I, I T I हुआ है उसमें plant operator, fitter, turner, electrician, wireman, electrician mechanical, information technology, plumber, carpenter, mason, ये सब ऐसे टोटल वैकेंसी 158 वैकेंसीज है, ठीक है। तो आप ऐसा पकड़ लो, ऐसे टोटल वैकेंसी ये कैलकुलेट करेंगे तो नियर अबाउट 200 की वैकेंसी बनते जा रही है। कितनी? 200 वैकेंसी बन रही है npcil महाराष्ट्र में, ठीक है। ओके, तो अभी आपको देख ले अनाउंसमेंट क्या दिया है यहाँ पे।
आपको ये जो वेबसाइट है W W dot N P C I L career dot co dot in, यहाँ यहीं पे detail information, eligibility criteria, how to apply, general condition, ये सब यहीं पे मिल जाएगी। वेबसाइट का नाम क्या है? W W dot N P C I L career dot co dot in. Online registration will come from eighth of February two thousand twenty three morning 10 o'clock and it will end at 28 February 2023 at 4 o'clock. Okay, all the announcements regarding this recruitment process will be published on only NPCIL website. Okay, that is www.npcil.nic.in. यहाँ पे टाइम टू टाइम उनका ये आ जाएगा, तो आपको ये वेबसाइट देखते रहना है। फॉर्म भरने के बाद एग्ज़ाम कब होगी, आ, उसका रिक्रूटमेंट कैसा होगा, ये थोड़ा रिक्रूटमेंट थोड़ा लंबा रहता है इन लोगों का, एक मैक्सिमम थ्री मंथ का पीरियड रहता है। तो बहुत अर्जेंट बेसिस पे अभी इन लोगों को लेना है, क्योंकि जो पहले के नर्स ए थे, जो पोस्ट थे, उन लोगों का प्रमोशन हो चुका है and at presently they are nurse B, nurse C, nurse D post. Okay, so उनका इंक्रीमेंट हो चुका है and they promoted on the next level. Okay, so nurse A की जो पोस्ट है वो बहुत सारी वहाँ पे वैकेंट है, इसीलिए अर्जेंट बेसिस पे ये रिक्रूटमेंट इनकी आई है npcil की तरफ से। तो इसकी डिटेल एडवर्टाइजमेंट चार, दो या चार दिन में वेबसाइट में, npcil की वेबसाइट में, npcil Maharashtra जो टैप्स तारापुर वेबसाइट है उसमें आ जाएगी, आप देखते रहिए। टिल दैट आप, आपको क्या क्या ज़रूरी लगता है इस तरीके से फॉर्म वॉर्म ये मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। सैलरी सेंट्रल गवर्नमेंट की होने वाली है, तो सैलरी मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे नाइन्टी थाउजेंड सैलरी जाएगी इनिशियल सैलरी, प्लस इसमें बोनस मिलता है टाइम टू टाइम। बोनस क्या रहेगा, थ्री मंथ बोनस रहता है, सिक्स मंथ बोनस रहता है, देन ट्वेल्व मंथ बोनस रहता है। तो यहाँ पे बोनस से ही बहुत सारा पैसा, जैसे जैसे इनका रेवेन्यू बढ़ता है ये ऑर्गेनाइजेशन का, they will give you bonus also, तीन महीने में, छः महीने में, दस महीने में uh, या बारह महीने में, इस तरीके से इनका बोनस रहता है। तो साल में समझ लो एक दो या तीन लाख रुपए आपको बोनस ही मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ी वैकेंसी है, बहुत अच्छा जॉब अपॉर्चुनिटी है हमारे ऑल ओवर इंडिया में जो भी हमारे जो नर्सिंग के भाई और बहन हैं उनके लिए। तो मैं आपको यही बोलूँगा अच्छे से पढ़ाई कर लीजिए। इसके लिए क्या पढ़ना, कैसे पढ़ना, मैं सब कुछ आने वाले वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। इसमें सीधा सीधा आपको बोल दूंगा, यहाँ पे नर्सिंग का भी सिलेबस रहेगा एंड थर्टी या फोर्टी मार्क्स का जो रहेगा वो आपका बाकी का एप्टिकॉन्टी एंड सब कुछ ये रहेगा। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये भी रहता है, टेंथ ट्वेल्थ का जो फिजिक्स केमिस्ट्री रहता है वो भी इसमें इंक्लूड होता है। मैं पूरी की पूरी एडवर्टाइज जब आएगी उसमें सब कुछ आपको बता दूंगा आपको क्या पढ़ना है। Till that, till then, bye bye, good day.